हरियाणा में करनाल के भाजपा नेता Manoj Wadhwa के घर दूसरे दिन भी ED की रेड जारी है। टीम ने कल उनके सेक्टर तेरह स्थित मकान में दस्तावेजों को खंगाला और आज सुबह से सेक्टर बत्तीस व तैंतीस में उनका जो दूसरा मकान है, वहां रिकॉर्ड को खंगाला जा रहा है। हालांकि रेड के दौरान क्या कुछ बरामद हुआ, उसका खुलासा भी अधिकारियों द्वारा नहीं किया गया। वहीं Manoj Wadhwa ने खनन में हिस्सेदारी यमुनानगर के पूर्व Inelo एमएलए दिलबाग सिंह के ठिकानों से अब तक पाँच करोड़ रुपए कैश, तीन गोल्ड बिस्किट, विदेशी शराब की सौ से ज़्यादा बोतलें, विदेश में बनाई गई संपत्ति के कागजात और विदेशी राइफल सहित अन्य चीज़ें बरामद की हैं। जानकारी के अनुसार टीम के अधिकारियों द्वारा पूर्व डिप्टी मेयर Manoj Wadhwa व उनके परिवार के सदस्यों से कल सुबह छह बजे से पूछताछ चल रही है। करनाल के अलावा भी उनकी अन्य संस्थाओं में टीम द्वारा रिकॉर्ड को खंगाला जा रहा है। टीम के अधिकारी परिवार के सदस्यों से केंद्रीय पुलिस बल की मौजूदगी में दस्तावेजों की जांच कर रही है। टीम द्वारा वाधवा की आय से अधिक संपत्ति, बैंक खाते और जमीन से जुड़े मुख्य दस्तावेजों को खंगाल रही है। इस दौरान किसी को भी घर के अंदर आने नहीं दिया जा रहा और ना ही बाहर जाने दिया जा रहा है।